tarakmehtakaultachashma टीवी के सबसे पॉपुलर शोज में से एक है। पिछले कुछ महीनों से ये शो कुछ न कुछ निगेटिव खबरों को लेकर चर्चा में है। कई कलाकार शो छोड़कर चले गए। पिछले साल Shailesh Lodha ने भी शो को अलविदा कह दिया था। वो सालों से इसमें तारक मेहता का रोल कर रहे थे। उनके और निर्माता Asit Modi के बीच विवाद चल रहा था। Shailesh Lodha ने लंबित पड़े बकाया राशि को लेकर Asit Modi और उनकी प्रोडक्शन कंपनी पर केस दर्ज किया था। Shailesh Lodha मामले को लेकर नेशनल कंपनी लॉ ट्रिब्यूनल पहुंचे। एक रिपोर्ट के मुताबिक इस साल मई में मामले की सुनवाई हुई और फैसला Shailesh Lodha के पक्ष में आया। दोनों के बीच एक समझौता हुआ, जिसके बाद Shailesh Lodha को Asit Modi की ओर से एक करोड़ पाँच लाख पचासी हजार रुपए का भुगतान डिमांड ड्राफ्ट के जरिए किया गया। कोर्ट के फैसले से शैलेश बहुत खुश है। उन्होंने कहा कि ये लड़ाई पैसे को लेकर नहीं थी, बल्कि ये न्याय और आत्मसम्मान के लिए थी। ऐसा लग रहा है जैसे कोई लड़ाई जीत ली है और मैं बहुत खुश हूँ कि सच्चाई सामने आ गई है। शैलेश ने कहा कि मेकर्स चाहते थे कि पैसे चुकाने के लिए कुछ पेपर्स पर साइन करूं, जैसे मीडिया से बात नहीं कर सकते और अन्य चीजें। मैं नहीं झुका, अपना पैसा पाने के लिए मैं किसी पेपर पर साइन क्यों करूं? शैलेश का मानना है कि इस कानूनी लड़ाई ने दूसरे एक्टर्स की भी मदद की है। एक अन्य एक्टर को भी तीन साल से पैसा नहीं दिया गया। जब उन्होंने प्रोडक्शन हाउस पर केस किया तब उस एक्टर को बुलाया गया और भुगतान किया है। बता दें कि शैलेश ने अप्रैल 2022 में tarakmehtakaultachashma छोड़ दिया था। इस साल की शुरुआत में उन्होंने एनसीएलटी की ओर रुख किया।